आने बाले सेफ सीजन के लिए सोलन के मंडी बिलकुल दयार हो चुकी है। लिए टेंडर लगवाय जा रहे हैं। शोशल डिस्टेंसिंग का किस तरह अनुसरन किया जाएका उसके लिए नियम भी मनाय जा रहे हैं। जम्मों से संपर कर रहे हैं बहीं जब ये खरीदार यहां पहुंचेंगे तो उन्हें लेबर की कमी अनुभव ना हो उसकी सूची भी तयार कर ली गई है। यूपी बिहार और जम्मों कश्मीर के मजदूरों से आने बाले 225 मजदूरों ने खुद संपर किया है। ये मंडी में सेब सीजन आरम होने से 15 दिन पहले सोलन पहुंचाएंगे जिने 15 दिनों तक क्वारंटीन किया जाएगा ताकि करोना संक्रमन का भय कम से कम रहे। जिला सचिप ने सभी बागवानों को आशवाशन दिया है कि जिस तरह से लहसुन और मडर में किसानों को किसी तरह का नुकसान सोलन की मंडी में नहीं होने दिया है उसी तरह से नीमों के अमसार सेब सीजन में भी किसी तरह का नुकसान बागवान को नहीं होने दिया जाए पर देशन ने मार्केटिंग बोर्ड हिमचल प्रदेश ने और हिमचल प्रदेश शरकार ने पूरी त्यारियें कर ली हैं जो हमारा होमबर्ग था असाइनमेंट्स थी वह हमने कंप्लीट कर लिया जैसे कि वायर जलगभग 125 की लिस्ट हमें कमिस्टन अजेंट्स के थूम मिल हैं तो उनको कॉरिंटीन करना होना होगा जैसे कि कहा गया है गौर्मेंट के दोरा लेकिन यह नहीं है कि उनको होम कॉरिंटीन करना है कि इंस्टियूशनल करना है वो डिस्टिक अडिमिस्टेशन अपने लेवल पे तैय करेंगे जैसे वो लोग जहां रहना चाहेंगे उस लगने वाली हैं जिसमें से एक हमने भेज़ दिया दो और लगाने वाले हैं और यहां भी मंडी में तीन टचलेस मशीने रहेंगी साथ में मंडी को सेनिटाइज किया जाएगा लभग दो बार जिसके लिए कि हम टेंडर भी कर रहे हैं छोटे आउक्षन की हमने प्रसेस कूर कर रहे हैं ताकि वहां पे अलग से लोग हो लेवर हो जो कि सुबा चार बज़ से लेगे रात को आठ नौ बज़ तक सेनिटाइज करें मंडी को किसान भाईयों को भी आपके माध्यम से प्राथना करता हूं और उनसे अपील भी करता हूं कि घबराने की बात नहीं है आपका मटर भिका है गारलिक लेस्टन भिक रहा है फ्रेंच भीन भिक रही है किसी भी प्रकार की हमें दिक्कत नहीं आई कि कि जानों की कोई चीज बेस्ट हुई हो